नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं India news health. India news health में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस खास वीडियो की। दोस्तों, पढ़ाई जीवन का एक महत्वपूर्ण विषय है। पढ़ाई किसी भी प्रकार की हो सकती है, फिर चाहे वह आपकी किसी परीक्षा के लिए हो या जीवन के पहलुओं से जुड़ी हुई हो। बात यह है कि हमारे बहुत सारे सदस्य लगातार ये सवाल बहुत ज़्यादा मात्रा में पूछ रहे हैं कि प्लीज़ मुझे बताइए कि पढ़ाई में मन लगाने का आसान तरीका क्या है। गूगल, मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता, मैं क्या करूँ? सर प्लीज़ मुझे बताइए मेरा पढ़ाई में मन क्यों नहीं लगता। मैम मुझे बताइए मेरा पढ़ाई में मन क्यों नहीं लगता। सर जी कॉलेज की पढ़ाई में मेरा मन नहीं लगता, मैं क्या करूँ? इस तरह के सैकड़ों सवाल रोजाना हमसे पूछे जा रहे हैं। गौरतलब है कि ये पढ़ाई में मन ना लगाने का मुद्दा एक बहुत बड़ी आम समस्या हो चुकी है। तो दोस्तों, आज हम यहाँ बताने जा रहे हैं इस वीडियो में कि आपको पढ़ाई में मन लगाने के प्रैक्टिकल और चमत्कारी आसान तरीके। ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखनी है। यदि आप भी एक विद्यार्थी हैं और आप कोई भी हो और पढ़ाई करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए अत्यंत उपयोगी है। पढ़ाई में मन क्यों नहीं लगता है और पढ़ाई में मन लगाने का मंत्र क्या है, यानी कि पढ़ाई में मन लगाने के तरीके क्या हैं। न केवल पढ़ाई में बल्कि आप किसी भी काम में मन को कैसे लगाएं, इसके लिए भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होने वाला है। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि पढ़ाई में मन ना लगने के पीछे क्या मुख्य कारण है। उसके बाद हम आपको पढ़ाई में मन लगाने के तरीके बताएंगे। आजकल की इस भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में पढ़ाई में मन ना लगना एक आम समस्या बन चुकी है। आजकल लोग नेचर अर्थात प्रकृति से इतने दूर जा रहे हैं कि उनका किसी भी काम में मन नहीं लगता है। फिर पढ़ाई में मन ना लगना तो आम बात ही है। पढ़ाई में मन ना लगने के कुछ मुख्य कारण निम्नलिखित हैं। मन का अशांत होना, अत्यधिक टीवी देखना, मोबाइल का ज़्यादा इस्तेमाल, गलत संगति होना, शोर शराबे का माहौल, पढ़ाई में रुचि ना होना उपरोक्त पढ़ाई में मन ना लगने के कुछ विशेष कारण हैं। इनके अलावा भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं। आजकल लोग टेक्नोलॉजी का भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। पहले लोग पढ़ाई करने के लिए प्राकृतिक साधनों का उपयोग करते थे, प्रयोग करते थे, जिससे कि उनकी रुचि और बढ़ने लगती थी और परिणाम स्वरूप पढ़ाई में खूब मन लगता था। आजकल परिस्थिति कुछ इसके विपरीत है। अब सवाल ये उठता है कि ऐसा क्या करें कि पढ़ाई में मन लगे, पढ़ाई में मन कैसे लगाएं, पढ़ाई में मन लगाने का आसान तरीका क्या है, या फिर कोई चमत्कारिक पढ़ाई में मन लगाने का मंत्र है। इन सभी सवालों का जवाब हम आपको आगे दे रहे हैं।
अगर आपका भी पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो यहाँ बताए गए पढ़ाई में मन लगाने के बेहतरीन तरीके आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आइए जानते हैं कि पढ़ाई में मन नहीं लगता तो क्या करना चाहिए। मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता, क्या करूँ? आपको पढ़ा हुआ याद नहीं रहता है। आप पढ़ाई में मन लगाने की कोशिश करते हैं लेकिन फिर भी आपको पढ़ाई में मन नहीं लगता है, तो उसके लिए हम आपको कुछ चमत्कारिक तरीके बताएँगे। आइए सबसे पहले जानते हैं पढ़ाई में मन लगाने के कुछ विशेष आसान तरीके। अपना लक्ष्य बनाएँ, सही फील्ड का चुनाव, टाइम टेबल सेट करें, सिलेबस को समझें, सही जगह चुनें, खुद को मोटिवेट करें, पढ़ने का सही तरीका, नोट्स बनाकर पढ़ें, ग्रुप स्टडी भी करें, मेडिटेशन व प्राणायाम करें, अपना लक्ष्य बनाएँ। सबसे पहले आपको पढ़ाई करने के लिए कुछ लक्ष्य तय करना होगा। आप पढ़ाई क्यों करना चाहते हैं? पढ़ाई से आपके जीवन में क्या होने वाला है? आप क्या बनना चाहते हैं? आपके पास इन सभी सवालों का जवाब ज़रूर होना चाहिए। इसके बाद आपको अपना एक सही गोल सेट करना होगा। ये पढ़ाई में मन लगाने का सबसे पहला और सबसे ख़ास तरीका होगा जो कि आप प्रैक्टिकल करेंगे। सही फील्ड का चुनाव। पढ़ाई में मन लगाने से पहले तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि क्या आपके पढ़ाई के लिए सही फील्ड चुना है। आप जिस विषय की पढ़ाई कर रहे हैं क्या वह आपके लिए सही है? क्या थोड़ा सा भी आपको उसमें इंटरेस्ट है? क्या वह आपके भविष्य से जुड़ा हुआ है? इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आपको अपना सही फील्ड चुनना होगा। उदाहरण के लिए, अगर आपको साइंस पढ़ना बहुत ज़्यादा पसंद है और आप किसी कारणवश जियोग्राफी सब्जेक्ट के रूप में लेते हैं तो निसंदेह यहाँ आपका मन ना लगना आम बात है। अगर सही फील्ड का चयन करें, टाइम टेबल सेट करें, आपका लक्ष्य सीधा और स्पष्ट हो तो अब आपको अपनी पढ़ाई के लिए एक टाइम टेबल तैयार करना होगा। ये बहुत ज़रूरी है और इससे ज़्यादा ज़रूरी है कि इस टाइम टेबल को रोज़ फॉलो करना। आप किस फील्ड की पढ़ाई कर रहे हैं, आप किस विषय में निपुण बनना चाहते हैं, आपको उसके लिए उस विषय को देखते हुए अपने दिन का कुछ हिस्सा टाइम टेबल सेट करके तैयार करना होगा और रोज़ाना इसे फॉलो भी करना होगा। सिलेबस को समझें, सिलेबस को समझना बहुत ज़रूरी है। पढ़ाई में रुचि पैदा करने के लिए आपको टाइम टेबल बनाने के बाद अपने सिलेबस को अच्छे से समझना होगा। आप किस कोर्स की पढ़ाई कर रहे हैं, वह कोर्स या उस कक्षा का सिलेबस आपको अच्छे से समझना होगा और उसको समझते हुए हर एक टॉपिक का टाइम टेबल तैयार करना होगा। इसके लिए आप सबसे पहले सरल टॉपिक्स को एक तरफ रख सकते हैं। इसके लिए आप सबसे पहले सरल टॉपिक्स को एक तरफ रख सकते हैं और कठिन टॉपिक्स को दूसरी तरफ। इस तरह आपको पढ़ने में रुचि होने लगेगी। सही जगह चुनें। अगर आप किसी गंदी जगह पर या शोर शराबे में या गलत संगति के बीच में पढ़ाई करने की कोशिश कर रहे हैं तो जाहिर है पढ़ाई में आपका मन नहीं लगेगा।
ये बहुत ज़रूरी है कि आपको पढ़ाई में सही से मन लगाने के लिए सही जगह का चुनाव करना होगा। आपको शांत वातावरण ढूंढना होगा। खुले हवादार कमरे में आपको पढ़ाई करनी चाहिए या प्रकृति के बीच में पढ़ाई कर सकते हैं। ये आपके मन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। खुद को मोटिवेट करें, तभी आप कुछ अच्छा कर पाएंगे। जब कभी आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा हो तो आप तुरंत अपने आप को मोटिवेट करना शुरू कर दें। आप अपनी पिछली कामयाबियों को देखकर अपने आप को मोटिवेट कर सकते हैं। अपने बड़े बड़े सपनों के बारे में सोचकर अपने आप को मोटिवेट कर सकते हैं। खुद को मोटिवेट करने के लिए आप अपने फील्ड में सफल हुए लोगों की बायोग्राफी भी पढ़ सकते हैं। और सबसे अच्छी बात बता देती हूँ, ये बहुत ज़रूरी है कि पढ़ाई में मन लगाने के लिए अपने आप को मोटिवेट भी करते रहें। पढ़ने का सही तरीका, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए कि पढ़ाई करने का तरीका क्या है। कई लोग बिस्तर पर पढ़ाई करते हैं तो कुछ लोग सोते-सोते किताब खोल देते हैं, जो कि बिल्कुल ही गलत है। आपको पढ़ाई करने के लिए स्पेशल किसी चेयर पर बैठकर टेबल के सामने अपने आप को ऐसा फील कराना चाहिए कि मैं पढ़ाई करने के लिए तैयार हूँ, यानी कि पढ़ाई करने के लिए तैयार हो चुका हूँ और जहाँ मैं बैठा हूँ वह केवल पढ़ाई करने का स्थान है। आपको पढ़ने का सही तरीका ज़रूर मालूम होना चाहिए और इसे अपनाना चाहिए। नोट्स बनाकर पढ़ें, ये बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होगा, आपकी पढ़ाई करना आसान हो जाएगा। कभी-कभी केवल पढ़ाई करने से मन हटना या बोर लगने लगता है, यानी कि बोरियत सी लगने लगती है। ऐसे में आपको पढ़ाई करते वक्त अपने पास एक नोटबुक भी ज़रूर रखनी चाहिए और अपनी पसंदीदा बातों को और आवश्यक बिंदुओं को उसमें नोट करते रहना चाहिए। आपको पढ़ाई के नोट्स भी बनाने चाहिए और सरल डायग्राम में इन्हें रोज़ाना सजा के रखना चाहिए। इससे आपका पढ़ाई करने में बहुत ज़्यादा रुचि होने लगेगी। सबसे बड़ी बात आपको बता देती हूँ कि ग्रुप स्टडी भी करें, इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता, क्या करूँ? जी हाँ, यदि आपके साथ भी यही समस्या है तो इसका एक बहुत बड़ा आसान तरीका है कि आप जो भी विषय पढ़ रहे हैं, आपको इससे जुड़े हुए सवाल अपने दोस्तों से पूछने हैं, उनके साथ में चर्चा करनी है, या आप उसको ग्रुप स्टडी का भी नाम दे सकते हैं। आपको पढ़ने वाले यानी कि पढ़ने वाले विद्यार्थियों के साथ में रहना है और उनके साथ में अपने विषय की खूब चर्चा करनी है। जो विषय आपको आता है उससे खूब सवाल पूछने हैं। इससे आपका पढ़ाई में इंटरेस्ट बढ़ने लगेगा। मेडिटेशन में प्राणायाम करें। पढ़ाई में मन ना लगने की समस्या को दूर करने के लिए अथवा किसी भी काम में यदि आपका मन ना लग रहा हो तो उसके लिए ये तरीका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। रोज़ाना कुछ समय के लिए मेडिटेट या फिर प्राणायाम ज़रूर करें। विशेष परिस्थिति में जब आप पढ़ाई करना शुरू करते हैं तो उससे पहले भी आप थोड़ा सा ध्यान लगा सकते हैं। अपने मन को एकाग्र करने की कोशिश करें और कुछ देर तक 8 से 10 प्राणायाम करें, इससे आपको तुरंत ही चमत्कार देखने को मिलेगा। आपका मन बिल्कुल शांत हो जाएगा और पढ़ाई में मन या अपने किसी भी काम में मन अच्छे से लगने लगेगा। तो दोस्तों, आप समझ गए होंगे, जो भी पढ़ाई को लेकर आपके मन में कोई भी परेशानी थी, बस आपको इनको अपनी लाइफ में आजमाइए और अपने फ्यूचर को अच्छा बनाइए। टेक केयर और हाँ, हमारे चैनल India News को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्कार।